दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एनालाइज करेंगे 3i Infotech limited. तीन से चार महीने बाद इस कंपनी में एक बड़ा ब्रेकआउट आपको देखने को मिल रहा है। तो क्या ऐसे में जो लोग भी फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं उन्हें इस कंपनी को बाई कर लेना चाहिए या फिर अभी थोड़ा सा और होल्ड करना चाहिए? कंपनी पूरा क्लियर कट आपको दे दे, उसके बाद आपको बाई करना चाहिए। सब कुछ डिटेल में एनालाइज करके हम आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाले हैं, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें, कोई भी पार्ट मिस ना करें। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। तो देखते हैं इस कंपनी के डिटेल को। सबसे पहले अगर इस कंपनी के आज के तेजी की बात करें तो अच्छी खासी तेजी के साथ आप देखेंगे वॉल्यूम भी पिछले काफी महीनों बाद इस कंपनी में अच्छा खासा वॉल्यूम जनरेट होता हुआ आपको नजर आया, यानी कि अब यह कंपनी एक्चुअली में फिर से भागने वाला है। अगर इस कंपनी के ब्रेकआउट पॉइंट की बात करें तो आप देखेंगे कंपनी इन दोनों पॉइंट को ब्रेक करके इसके ऊपर जाकर क्लोज हुआ है। वहीं अगर इस कंपनी के अगर आरएसआई को आप देखेंगे तो आप देखेंगे आरएसआई जो कि 50 55 के आसपास ही बार बार जाता था और वहां से नीचे गिरना स्टार्ट कर देता था, कंपनी उसको ब्रेक करके 66 के पास जाकर आज क्लोज हुआ है। तो ऐसे में इस कंपनी में एक बड़ी तेजी आपको देखने को मिलेगा। जो लोग भी फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं इस कंपनी के अंदर, सबसे पहले उसका ये लेवल टूट जाने दे, उसके बाद इस कंपनी को बाई करें। यानी पचास रुपए के ऊपर यह कंपनी जैसे निकलता है तो फिर इस कंपनी में आप चाहें तो इंटर हो सकते हैं। आपका जो स्टॉप लॉस होगा वो होगा बयालीस से पैंतालीस रुपए के बीच में, और आपको इस कंपनी को शॉर्ट टर्म के लिए कंटिन्यू करना चाहिए। कंपनी का जो पहला टारगेट होगा वो होगा साठ से बासठ रुपए का। कंपनी जैसे इसके ऊपर निकलता है तो आपको बहत्तर से पचहत्तर रुपए का अगला टारगेट देखने को मिल जाएगा। तो जो लोग भी शॉर्ट टर्म के लिए इस कंपनी को बाई कर रहे हैं, अपना स्टॉप लॉस लगाकर कंटिन्यू करें। जिन लोगों ने अभी तक इस कंपनी को होल्ड करके रखा है, आगे भी होल्ड करके रखें, क्योंकि यह कंपनी अगेन आपको बाउंस बैक होता हुआ नजर आएगा, आपका सारा लॉस रिकवर होगा और आप अगेन प्रॉफिट में जाएंगे। उसके लिए थोड़ा सा टाइम लगेगा, आपको थोड़ा सा टाइम इसको देना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.